साल 2022 के अंत में T20 World Cup हो रहा है और इसको लेकर इस वक्त ICC Man's T20 World Cup Qualifier मुकाबले खेले जा रहे हैं आपको बता दें कि यह सभी मुकाबले जिंबावे के बुलवाओ में आयोजित हो रहे हैं और इसी दुरान प्रुनेमेंट में मंगलवार को मुकाबला नीदरलेंड और होंग कोंग के बीच खेला गया नीदरलेंड और होंग कोंग की टीम के बीच इस मुकाबले में नीदरलेंड के गेंदवास ने कमाल कर दिया और इतिहास रच दिया आपको बता दें कि इस मुकाबले के अंदर नीदिलेंड की टीम ने 7 विकेट से जीत हासिल की मुकाबले की जानकारी अगर आपको दें तो हॉंक कोग की टीम ने पहले बले बाजी करते हुए 116 रन बनाए और टीम ओल आउट हो गई आपको बता दें कि लोगन वैन वीक ने इस माच में नीदरलेंड के लिए तयास रचा उन्होंने T20 इंटरनेशनल माच में हैट्रिक पूरी की और देश का नाम रोशन कर दिया देशनल पूरी बाज के अगर आपको जानकारी दें तो नीदरलेंड के गेंदबाज लोगन वैन वीक पहले गेंदबाज बन गए हैं जिन्होंने T20 इंटरनेशनल में हैट्रिक नीदरलेंड की तरफ से अपना नाम की है आपको बताहनी की उन्होंने इस हैट्रिक के दोरान होंग कोंग के कप्तान को भी अपना शिकार बनाया स devaktion को लिपीड़ और साथी एहसान खान को भी अलपी डव आउट करके पबिलियन वापस बेजा Logan Van Beek ने पारी के अथारवे ओर की तीसरी चोथी और पांच विगेंट पर लगातार तीन विकेट चटकाई और अपनी हैट्रिक पूरी की आपको बता दें कि उन्होंने मैच के दुरान चार ओवर में 27 रन देकर 4 विकिट हासिल किये और इसी के साथ उन्होंने अपने टीम के लिए इतियास रज़ दिया साथी वेट T20 इंटरेशल में उन खिलाडियों में शामिल हो गए है जिनके नाम हैट्रिक है बता दें कि साल 2022 के अंत में उस्टेलिया में T20 वलकप खेला जाएगा और उसे पहले ICC मैंस T20 वलकप कौलिफायर मुकाबले खेले जा रहे है इसी दुरान नीदरलेंड और होंकंग की टीम के बीश मुकाबला खेला गया जहां नीदरलेंड के तेज गिंद बाज लोगन वैन बीक ने यह तियास रचा क्या कुछ आपकी राय है कमिन करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और वन इंडिया को जरूर सब्सक्राइब करें नमसकर